बैंक निफ्टी और निफ्टी के डेली एनालिसिस में आपका स्वागत है। आज मार्केट ने अपना क्लोज दिया है 45,774 पे, जो कल से लगभग 134 पॉइंट मार्केट नीचे आके क्लोज हुआ है। ध्यान देने वाली बात है कि मैंने कल कहा था कि मार्केट में गिरावट आएगी, पर आप आज बहुत बड़ा गिरावट नहीं था, लेकिन आप मार्केट को ऐसे नहीं सोच सकते कि मार्केट में कोई हलचल नहीं है तो मार्केट बहुत देर तक चुप बैठेगा, ऐसा होगा नहीं। देखिए, चीजों को समझना पड़ेगा। मार्केट, अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको कॉल लेने के लिए तो बिल्कुल मनाही कर रखा था। बहुत बहुत मुबारक हो अगर आपने आज पूरे दिन भर में कॉल नहीं लिया होगा तो, क्योंकि कॉल में आज पैसा बन सकता है। ऐसा नहीं कि कॉल में पैसा नहीं बनता है, लेकिन दिन भर में मार्केट जिस तरीके से ट्रेड किया वो हम थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे कि क्या होता अगर आप कॉल लेते तो। अब देखिए, मार्केट ने तीन बार इस जगह पे कब सिर्फ एक पंद्रह बीस दिन के अंदर मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया है। अब बात यह है कि मार्केट कंसोलिडेट तो कर रहा है, अब कितने दिन कंसोलिडेट करेगा सवाल यह है। जरूरी ये बिल्कुल भी नहीं है कि मार्केट में अब छोटे मोमेंटम रहेंगे, बड़े नहीं आएंगे, ये जरूरी नहीं है। बड़े मोमेंटम आने के लिए वक्त नहीं लगता है, इस बात को याद रखिएगा। बड़े मोमेंटम के लिए मार्केट ऐसा नहीं होता है कि मार्केट में, देखिए ये जो महीना होता है February का महीना, ये काफी स्पेशल महीना होता है, क्योंकि इस महीने में बहुत सारे न्यूज आते हैं, बैंक से रिलेटेड आते हैं, वर्ल्ड न्यूज होता है, ये हर साल का होता है, मैं सिर्फ इस साल की बात नहीं कर रहा हूं। तो कुल मिला के मोमेंटम आने के आसार बहुत ज्यादा है, आप लोगों को तैयारी रखनी पड़ेगी। अब तैयारी किस बात की भाई, तैयारी होनी चाहिए आपकी कि बड़े मोमेंटम किस लेवल पे आएंगे, ये है सबसे ज्यादा जरूरी चीज। तो मैं आपको यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना के दिखाता हूं, जो मार्केट फिलहाल पिछले दो दिन से हमें यही दिखा रहा है कि देखो भाई, मैं ये वाला जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, मैं इस इसको मैं बड़ा ही तवज्जो दे रहा हूं। अब ध्यान से देखिए, एक्चुअली ये मैंने कल ड्रॉ नहीं किया था, लेकिन मुझे आज ऐसा लग रहा है कि आज इसको ड्रॉ करना बेहद जरूरी हो गया है। उसका कारण एक एक करके मैं आपको समझाता हूं। देखिए, मैं कई बार लगभग मैं हर रोज ही बोलता हूं कि मुझे वर्ल्ड न्यूज, मुझे क्या न्यूज आ रहा है मुझे उससे लेना देना नहीं होता। मुझे एक ही बात समझती है, कैंडल्स के स्ट्रक्चर और लेवल्स, ये दो ही चीज मुझे समझ में आता है ना, इसके आगे कुछ समझ में आता ना इसके पीछे कुछ समझ में आता है। अब मार्केट इस जगह से, अब ध्यान से देखिए कितने बार सपोर्ट ले चुका है, मैं आपको एक एक करके गिनाता हूं, आप गिनते जाइएगा। सबसे पहले एक बार, करीबन ये मैं बात कर रहा हूं अठारह तारीख की, मार्केट उस समय सपोर्ट लिया, मार्केट ऊपर गया, रेजिस्टेंस को टच किया, मार्केट नीचे आया, एक बार हो गया। फिर क्या होता है, अब मार्केट धीरे धीरे करके वापस दोबारा जब इस जोन पे आया तो ये जोन पे आके देखिए अब ये जो सपोर्ट था बाय डिफॉल्ट ये वाला हो गया था उस समय रेजिस्टेंस। ये रेजिस्टेंस किस बात का है, किस दिन का है? ये 24 तारीख का रेजिस्टेंस है। ध्यान से देखिए 24 तारीख कौन सा, मैं आपको यहाँ पे गिना देता हूँ। ये वाला, ये 24 तारीख का रेजिस्टेंस है, ये वाला 24 तारीख के लिए रेजिस्टेंस बन चुका था। तो वहां पे मार्केट यहाँ पे दो दिन और कंसोलिडेट किया, कुल मिला के तीन चार दिन मार्केट ये जो सपोर्ट आज बना हुआ है ये रेजिस्टेंस बन गया था, उसके नीचे मार्केट ने तय किया कि भाई उसे उसके नीचे रहना है। फिर बात क्या आती है, फिर बात आती है कि एक दिन मार्केट इसको ब्रेकआउट दे देता है। जैसे ब्रेकआउट देता है अगले दो दिन मार्केट फिर ऊंचा निकलता है, फिर आ जाता है नीचे अगले दो दिन के लिए। मतलब ये February की बात की बात हो रही है अभी। अब देखिए, अब ये छोटा सा छोटा सा नन्ना कैंडल देख रहे हैं, ये एक तारीख का है। <laughs> पूरी दुनिया को मार्केट ने एक तारीख को ऐसा टोपी पहनाया ऑप्शन बायर्स को, जो लोग बहुत बड़े बड़े सपने लेके बैठे थे। खैर वो दिन तो बीत चुका है। अब बारी आती है कि मार्केट फिर से सपोर्ट ले रहा है और ये सपोर्ट एक चीज दर्शा रहा है। देखिए आज मार्केट में गिरावट का दिन था, मार्केट आज गिर सकता था, मार्केट संभला हुआ है, सपोर्ट लेके वापस गया है। ये सपोर्ट लेके वापस जाने का यहाँ पे क्या आशय हो सकता है, क्या अर्थ निकल सकता है, अब यहां से हमको समझना पड़ेगा। क्योंकि मार्केट ने आज आपको एक पिक्चर दिखाया, दो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पे दो हैमर का। ये दो हैमर का मतलब क्या होता है? दो हैमर यहां पे जब बन रहा है तो पॉसिबिलिटी अब जाके बन सकती है कि मार्केट में आपको एक बुलिश ट्रेड दिखाई दे सकता है। अब आपको कॉल के बारे में सोचना पड़ सकता है। हाँ, मैंने कल जरूर बताया था कि मार्केट गिरेगा, लेकिन आज मार्केट बहुत ज्यादा तो नहीं गिरा, लेकिन कॉल के तरफ भी नहीं था, तो मार्केट में आपको डरने वाली बात नहीं थी। अब मार्केट में वापस एक अभी रैली दिखाई दे सकती है, उसके बारे में मैं इसलिए कह रहा हूं कि मार्केट यहाँ पे जो सपोर्ट ले रहा है ना, वो बड़ा स्ट्रांग नजरिया दिखा रहा है। लेकिन अब बात आती है कि मार्केट अगर, अगर कल बड़े गैप डाउन से खुलता है तो मामला बिगड़ जाएगा। आपको पता है सबसे अजीब और सबसे निराली दोनों, अजीब और निराली दोनों इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि मार्केट के पास जो एक जो सबसे बड़ी सुविधा है ना, वो गैप अप और गैप डाउन खुलने की ताकत, यही सब कुछ बर्बाद कर सकता है आपके सारे सपनों को। आज मैं आपको कह रहा हूं कि मार्केट बुलिश हो जाएगा, किस लेवल पे कह रहा हूं वो मैं आपको ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देख रहा हूं, दो बड़े बड़े शानदार स्ट्रॉन्ग कैंडल जो हैमर के रूप में आया हुआ है, इनको देख के मैं कह रहा हूं कि मार्केट आपको बुलिश हो जाएगा। लेकिन सुनिए ध्यान से, मार्केट कब आपको धोखा देता है? अगर मार्केट बड़ा गैप डाउन खुलता है। अब बड़े गैप डाउन से मेरा आशय क्या है, मेरा अर्थ क्या है, अगर 45,500 के नीचे चला जाता है ना मार्केट, देखिए आपको याद होगा किसी किसी दिन मार्केट में बड़ा गैप अप बड़ा गैप डाउन खुल जाता है, 300 पॉइंट 400 पॉइंट। मार्केट ने अगर यही हरकत अगर कल किया और 45,500 के नीचे मार्केट अगर शुरू हुआ क्या होगा, यहाँ पे जितने भी पुट राइटर्स है सारे के सारे उनका एसएल हो जाएगा हिट, और फिर मार्केट में आपको तेज गति से मार्केट आपको नीचे गिरता हुआ दिखेगा। अब इसके लिए आपको थोड़ा तैयार रहना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट में बड़े गैप अप बड़े गैप डाउन के लिए वक्त नहीं लगता। मार्केट किस दिन अपना चोला बदलेगा, मार्केट किस दिन अपना रंग बदलेगा, ये सिर्फ और सिर्फ मार्केट के पास इसका ज्ञान होता है। क्योंकि आप, आप, आप किसी भी चीज का दे, आप गिफ्ट निफ्टी भी देखेंगे वो साढ़े सात बजे के बाद वो मार्केट में अपना एक रंग दिखाता है, वो एक अनुमान बताता है कि हाँ भाई मार्केट ऐसा हो सकता है, लेकिन उससे पहले आप कुछ डिसाइड नहीं कर सकते। अब मैं बात कर, अब बहुत सारे लोग हैं ना, मैंने देखा है कि मैं उन लोगों की खासकर मैं तवज्जो चाहूंगा और बात भी मैं उन, उनकी करूंगा जो लोग कहते हैं कि जो एनालिसिस करने वाला दोनों तरफ बोलता है तो वो सही एनालिसिस नहीं कर रहा, ऐसे लोग मार्केट से बहुत जल्दी बाहर हो जाते हैं। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं, अगर आप भी उनमें से है तो इस बात को समझ लीजिए। मार्केट थोड़ी देर पहले मैंने जो बात कही ना, मार्केट के पास सबसे अजीब और निराली शक्ति है कि मार्केट गैप अप और गैप डाउन खुल सकता है। इसी के बेस पे मार्केट में रातों रात पासा बदल सकता है। ये पूरा दिखा रहा है सपोर्ट, मार्केट में दो हैमर कैंडल बना है। वक्त तो यह है कि मार्केट रैली करेगा, लेकिन कल अगर 200-300 पॉइंट नीचे हो जाता है तो फिर मार्केट में फिर गिरावट भी आएगी, इस बात को भी ध्यान रखना है। अब ऐसे स्थिति में लोग कहेंगे सर आप तो दोनों तरफ बातें कर रहे हैं। हम दोनों तरफ बातें नहीं करते, मार्केट हमसे करवाता है। इस बात को समझिएगा। जो एनालिसिस करने वाला एक तरफा बोलेगा वो एनालिसिस करने वाला कभी सही एनालिसिस नहीं करेगा। हाँ, मैं पारंगत लोगों की अगर बात करूं तो भी वो दो तरफा बात करेगा, क्योंकि वो उसको पता है कि मार्केट में गैप अप और गैप डाउन यही सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट, कहां खुलेगा ये किसी के हाथ में नहीं है, लेकिन खुलने के बाद आप सब कुछ डिसाइड कर सकते हैं। कहां खुलेगा मार्केट के हाथ में है, खुलने के बाद आपके हाथ में है। अब मैं आपके हाथ में क्या-क्या हो सकता है इस बारे में थोड़ा सा मैं आपको चेता देता हूं, थोड़ा सा मैं समझा देता हूं। सुनिए, अगर कल मार्केट यहां फिर से अगर यहीं से ओपन होता है, बड़ी रैली का आप देख सकते हैं सपना, लेकिन एक जगह आएगा, मैं उस जगह के बारे में आपको डिटेल में पहले बता देता हूं कि कौन सी जगह होगी जहां पे आप कॉल लेके काम करेंगे। ध्यान से सुनिएगा। अगर आप ऑप्शन चेन, मैंने कल मैंने अपना एक ऑप्शन चेन का जो वीडियो का जो लिंक है मैंने वो भी शेयर किया था ताकि आपको ऑप्शन चेन समझ में आए। तो ऑप्शन चेन फिलहाल ये कह रहा था आज सुबह तक कि 46,100 के ऊपर मार्केट अगर निकलता है तो फिर यहां पे आपको बड़ी रैली दिख सकती है। पर बदकिस्मती से मार्केट तो यहां तक पहुंचा ही नहीं था। मार्केट पिछले दिन के क्लोज के ऊपर तो आज जा ही नहीं पाया। कल तो भी थोड़ा बहुत ऊपर गया था, लेकिन अगर 5 तारीख का क्लोज देखेंगे तो ये 5 तारीख का ये क्लोज है। मैं सबसे पहले इसको हटा देता हूं ताकि आपको चीजें थोड़ा सा मैं और आसानी से दिखा सकूं, समझा सकूं। देखिए, क्या होता है, मार्केट किस तरीके से सोचता है, मार्केट काम कैसे करता है। देखिए अगर ये ये देखिए, ये आपका शुक्रवार का क्लोज है। क्या हुआ मार्केट में शुक्रवार के क्लोज में? फिर मार्केट धीरे धीरे करके ऊपर भी गया था यहाँ तक पांच तारीख को, मतलब कल सोमवार को। आज क्या हुआ, मार्केट फिर से थोड़ा सा यहाँ पे खत्म हुआ, ये कहा गया ये वाला, ये छोटा छोटा रेड कैंडल दिख रहा है। अब मार्केट ने क्या किया, ये वाला मार्केट का पहला कैंडल था आज का, पहला पंद्रह मिनट का कैंडल। लेकिन बदकिस्मती से आज मार्केट इस क्लोज को देखिए कहीं पे भी पार नहीं कर पाया, वहीं पे ही था कल की तरह। मतलब क्लोज इतना स्ट्रांग था आज मार्केट का, वहां पे इतने ज्यादा सेलर्स बैठे थे कि मार्केट ने उठने ही नहीं दिया। और अगर अच्छी बात जो मैं आपको थोड़ी देर पहले बता रहा था, 46,100 पे सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग था। अजीब बात क्या हो गई, मार्केट ने 800 पे ही सबको एकदम ठिकाने लगा दिया, 800 के ऊपर मार्केट ने जाने ही नहीं दिया। ये तो 300 पॉइंट का फासला आप समझ रहे हैं, जहां पे मार्केट में 46,100 पे सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग है, मतलब पुट राइटर के पास जगह थी 46,100 तक पहुंचने की, मार्केट ने पहुंचने नहीं दिया। मतलब छियालीस हजार, छियालीस, पैंतालीस हजार नौ सौ, पैंतालीस हजार आठ सौ, ये चारों लेवल पे इतना स्ट्रांग अभी मार्केट में सेलर्स बैठे कि अब आसान नहीं होगा मार्केट को इस रेंज को पूरा करने में और क्रॉस करने में। अब थोड़ी देर पहले जो मैं बात बता रहा था कि मार्केट में रैली आएगी, किस वक्त आएगी, याद रखिएगा किसी भी कारण से मार्केट अगर कल गैप अप ओपन होता है और पहले मिनट में, ज्यादातर होता है कि मार्केट शुरुआत के पांच मिनट में अपना एक मूव तैयार कर लेता है, छठवें मिनट से नौ बज के इक्कीस मिनट तक मार्केट अपना एक मूव ले लेता है और उसके बाद वो दिशा बदलता है या दिशा तय कर लेता है। दो बात याद रखिएगा, ये सारी जो बातें हैं ना, ये बहुत डीप और सीधी सादी बातें हैं। मैं आपको बता दूं कैसे होता है। नौ बज के इक्कीस मिनट तक मार्केट सबसे पहला एक कदम उठाता है, 21 मिनट के बाद 22वां मिनट पे मार्केट अपना राह बदलता है या तो राह निकाल लेता है जहां से वो शुरू हो रहा है। अगर मार्केट ऊपर से नीचे आ रहा है तो बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटीज रहेगा कि मार्केट अगर रिवर्स करना है तो 22वें मिनट से रिवर्स करेगा। नौ बज के बाईसवें मिनट पे देखेंगे वो रिवर्स करना शुरू हो जाएगा। इसका उल्टा अगर रिवर्स करना नहीं होगा तो 22वें मिनट से और नीचे गिरेगा। इसका वाइस वर्सा, इसका उल्टा मैं आपको थोड़ा करके बता देता हूं, ठीक है। इसके बारे में मैं और आपको अधिक जानकारी कभी बाद में दूंगा, ये सब तो बहुत डिटेल चीजें हैं, लेकिन आपको मैं इतना बता सकता हूं कि मार्केट में कल रैली आ सकती है। किस वक्त, अगर 46,100 के ऊपर अगर मार्केट चला जाता है किसी भी हाल में, मतलब मान लीजिए कि पहले अगर गैप अप खुलता है और पहले ही पांच मिनट में अगर 100 को क्रॉस कर देता है तो ही ऐसा होगा, लेकिन शुरुआत में इतना तेज नहीं आएगा। इसके लिए मार्केट को कम से कम 300 पॉइंट ऊपर खुलना पड़ेगा।
तब जाके रैली आएगी, इस बात को आप समझ लीजिएगा। और नीचे नीचे का क्या है, नीचे भी ऐसा ही है, कम से कम 300 पॉइंट मार्केट को गैप डाउन खुलना पड़ेगा तो जाके बड़ी तेज गति से मार्केट में आपको गिरावट दिखेगी। इसके अलावा क्या, इसके अलावा मार्केट जिस जगह पे अभी मौजूद है ना, पिछले दो दिन से मार्केट इसी बीच अगर खुला तो मार्केट में फिर से आपको कंसोलिडेशन ही देखने को मिलेगा, याद रखिएगा। आप सोच रहे सर आज बिल्कुल भी किसी भी लेवल्स के बारे में क्यों नहीं बात कर रहे, क्योंकि मार्केट ने दो दिन में हमें यह बता दिया है कि मार्केट का जो रेंज है देख लीजिए 45,900 और 800 भी आप पकड़ सकते हैं और नीचे 45,600। मार्केट इसके अंदर जब तक रहेगा मार्केट में मोमेंटम नहीं आएगा, आपका पैसा बर्बाद हो जाएगा। मैंने कल सीधी सीधी भाषा में ये मैंने बात कही थी, जिन लोगों ने आज ट्रेड किया मेरे बोलने के बावजूद भी आज उनका एसएल सिर्फ और सिर्फ प्रीमियम के डीके से उनका आज प्रीमियम डीके की वजह से उनका नुकसान हुआ है। तो बेहतर होगा आपको इन देखो ट्रेड ना लेना लेवल्स देख के, ऑपरेटर्स को देख के या कॉल राइटर्स पुट राइटर्स को देख के अपने आप में भी एक बढ़िया ट्रेड लेना होता है। ये आपको तब समझ में आएगा जब मार्केट में आप अच्छा दीर्घ समय बिताएंगे और चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। आप लेवल, आप इन कैंडल्स को सिर्फ और सिर्फ बायर्स और सेलर्स के नजर से देखेंगे। कैंडल का रूप रंग आपको ये नहीं समझ, आपको सिर्फ इतना समझ में आएगा कि कौन बड़ा और कौन छोटा। कौन, आपको सिर्फ एक वक्त ऐसा आएगा कि आपको सिर्फ यही लोग दिखेंगे, ये शब्द दिखेंगे, कॉल राइटर और पुट राइटर। याद रखिएगा ये जो कॉल राइटर और पुट राइटर है ना, इसके अलावा आपको और कुछ दिखाई नहीं देगा। एक वक्त ऐसा आएगा आपके लिए, उस समय आपको समझ में आएगा, क्योंकि उस समय ना आपको आ, कोई न्यूज याद आएगा, उस समय ना आपको क्या चल रहा है दुनिया में, कौन सा, क्योंकि बैंक निफ्टी में बात कर रहे हैं, कौन सा बैंक गिर रहा है, कौन से बैंक में गिरावट आ रही है, किस बैंक में ये होने वाला, कौन सा बैंक मर्ज, आपको इससे कोई लेना देना नहीं, कोई सरोकार नहीं होगा। आपको सिर्फ ये दो शब्द दिखने शुरू हो जाएंगे। एक वक्त ऐसा आता है, पर वो वक्त तभी आता है जब आप मार्केट में इंटरेस्ट लेते हैं, जब आप चार्ट पे इंटरेस्ट लेते हैं, जब आपको खुद को सोचने के लिए आप मजबूर कर देते हैं कि मेरे लिए सही क्या है, अच्छा क्या और बुरा क्या है। थोड़ी देर अभी निफ्टी की चर्चा कर लेते हैं। आज निफ्टी ने अपना क्लोज दिया है 21,938 पे, जो कल के क्लोज से लगभग 157 पॉइंट मार्केट ने अपना ऊपर क्लोज दिया है। बैंक निफ्टी के बिल्कुल उलट। क्यों? उसका मेन कारण था, एक तो आज बहुत अच्छा खासा मार्केट आज हाई के ऊपर ओपन हुआ, साथ में मार्केट ने बिल्कुल ये जो रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस को मार्केट ने सपोर्ट में बदल दिया है। एक दिन मार्केट में गिरावट हमने देखा, दूसरे दिन भी मार्केट लगभग लगभग उसी के पास था, स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन यहाँ पर हमने देखा था, मार्केट लगातार ये इस जगह को रेजिस्टेंस बनाया हुआ था। आज मार्केट ने इस जगह को बना दिया है सपोर्ट। यहाँ पे अगर मैं इसका रंग बदल तो इसमें कोई भी बुराई नहीं होगी, क्योंकि मार्केट अब इस सपोर्ट के ऊपर, मार्केट कल तक जो रेजिस्टेंस था, आज वो सपोर्ट में तब्दील हो गया। इसी को कहते हैं खेला। अगर आपने कल मेरा वीडियो देखा होगा कि मार्केट को सिर्फ और सिर्फ आप कॉल राइटर और, और पुट राइटर के नजरों से देखना शुरू कीजिए, मार्केट आपको पैसा हंड्रेड परसेंट देगा। दूसरी बात है, यहाँ पे ट्रेंड लाइन बहुत अच्छा आ रहा है, अगर आपने यहाँ पर ध्यान दिया होगा तो। देखिए, देखिए इस, इस ट्रेंड लाइन को जरा आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे, अब चीजें आपके दिमाग से और क्लियर होना शुरू हो जाएगा। ये देखिए, ये है वही ट्रेंड लाइन। इस ट्रेंड लाइन को गुजरने के लिए मार्केट में वक्त लग गया। इस ट्रेंड लाइन को कल मार्केट इसको बड़ा, इस ये जो ट्रेंड लाइन है ना, इसको अगर जो हम टेक्निकल भाषा में इसको कहते हैं डायनामिक सपोर्ट। मार्केट ये डायनामिक सपोर्ट लेके मार्केट लगातार ऊपर की ओर जा रहा है। यही सबसे बड़ी खासियत है। इस आप इसको ना बहुत अच्छा होगा अगर आप इसको ड्रॉ कर लेंगे तो, क्योंकि कल मार्केट आपको इस डायनेमिक सपोर्ट का कल आपको रिजल्ट मिलने वाला है। क्योंकि मार्केट जब जब यहाँ पे आएगा, कब कब कहाँ पे आएगा मैं आपको दिखा भी देता हूँ एक बार। यहाँ पे पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो आपको चीजें और क्लियरली यहाँ पे समझ में आने लगेगा। देखिए अब आज का कैंडल देखिए, ये देखिए बहुत ध्यान से देखिए। मुझे अब क्या हो गया कि चीजें करते करते ड्रॉ करते करते यहाँ इतना ज्यादा आ, हो जाता है कि हमको बहुत ज्यादा समय लगता नहीं है चीजों को समझने में, या चीजों को थोड़ा सा पीछे की ओर अगर मैं ले लूं तो अगर इसको ड्रॉ किया जा सकता है क्या? नहीं नहीं, ठीक है, बिल्कुल एग्जैक्ट वहीं पे बना है जहां से मुझे बनाना चाहिए था। अब ध्यान से देखिए, ये कल का क्लोज है पांच तारीख का। मार्केट आज इसी जगह से मार्केट में वापसी हुई है। ध्यान से देखिए क्या हुआ है, यहीं पे मार्केट ने एक बहुत बढ़िया सपोर्ट लिया, यहां से फिर मार्केट पूरी तरीके से बुलिश हो गया। चिंता करने की यहाँ पे जरूरत थी ही नहीं। अब ऐसी चीजों को आप कैसे मिस करेंगे आप बताइए। बस इन्हीं चीजों को ध्यान से रखना है। और कल मार्केट जब तक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर रहेगा आप बाय के तरफ ही सोचिएगा। जब इसके नीचे आएगा तब आप सोच सकते हैं कि हाँ मार्केट में एक गिरावट आ सकती है, तब जाके आप एक दो चीज और सोच सकते हैं। हाँ, तेज गिरावट कब आएगी, सीधी सीधी बात है, जब मार्केट 21,700 के नीचे जब आएगा तब एक तेज गिरावट आ सकता है। उससे पहले मार्केट में तेज गिरावट नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट ऑलरेडी है, मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट बनाया हुआ है, तो मार्केट यहाँ से दोबारा रिवर्स कर सकता है अगर किसी भी कारण से यहाँ पे नीचे आता है तो। चांसेस तो ऐसा नहीं कि नहीं है, बहुत कम है, ज्यादा चांसेस मार्केट के ऊपर जाने का। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।